हेलो दोस्तों, मेरा नाम देवेंद्र सिंह है। Welcome to Unpaid Academy. आज हम आप लोगों के सामने सामान्य अध्ययन का एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, समाज और धर्म सुधार आंदोलन और उससे संबंधित समाज सुधारक। दोस्तों, ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके। आइए स्टार्ट करते हैं अपना नया टॉपिक, सामान्य अध्ययन का समाज और धर्म सुधार आंदोलन और उससे संबंधित समाज सुधारक। देखिए, सुधार आंदोलन सुधार आंदोलन की जब बात करते हैं तो जाना ये ज़रूरी हो जाता है कि हम आंदोलन क्या होता है। तो आंदोलन संगठित सत्ता तंत्र या व्यवस्था द्वारा शोषण और अन्याय के खिलाफ पैदा हुआ संगठित और सुनियोजित सामूहिक संघर्ष है। दोस्तों, फिर से बता दे रहा हूँ, आंदोलन संगठित सत्ता या तंत्र व्यवस्था द्वारा शोषण और अन्याय के खिलाफ पैदा हुआ संगठित और सुनियोजित सामूहिक संघर्ष है। अब जब आंदोलन हम जान जाते हैं कि आंदोलन क्या है, कि सुनियोजित होता है, पहले से ही निर्धारित होता है, किसी सत्ता के खिलाफ जब उसका शोषण अन्याय हो रहा होता है जनता का, तो वह सत्ता के खिलाफ उठ खड़ी होती है। फिर हमें जानना ज़रूरी हो जाता है कि सुधार आंदोलन क्या होता है। तो सुधार आंदोलन एक प्रकार का सामाजिक आंदोलन होता है, जिसका लक्ष्य होता है समाज के किसी भी क्षेत्र को अपेक्षा कर धीरे धीरे परिवर्तित करके बेहतर बनाना होता है। सुधार आंदोलन क्या होता है? यह एक प्रकार का सामाजिक आंदोलन है, जिसका लक्ष्य होता है कि समाज में धीरे धीरे परिवर्तन करके उसको धीरे धीरे बेहतर बनाना। यह दोस्तों क्रांतिकारी आंदोलन से बिल्कुल ही डिफरेंट होता है, क्योंकि क्रांतिकारी आंदोलन जो होता है, क्रांतिकारी आंदोलन जो होता है, उसमें क्षणिक अचानक से परिवर्तन होते हैं। तो समाज और धर्म सुधार आंदोलन के अंतर्गत हमें जानना ये होता है कि आखिर कहीं ना कहीं हम अगर आंदोलन कर रहे हैं तो समस्या कहाँ पर है। तो समस्या अगर देखा जाए तो हमारे समाज में सब समस्या, समाज हमारे समाज में समस्या जो है वो सबसे ज़्यादा दो क्षेत्रों में है, दो स्थितियों में है, स्त्रियों में और दलितों में। अगर स्त्रियों में देखा जाए तो बहुत सारी कुप्रथाएँ विद्यमान हैं, सती प्रथा, विधवा समस्या, बाल विवाह, अशिक्षा जैसी कुप्रथाएँ हमारे स्त्रियों के के लिए विद्यमान है। जहाँ पे अगर दलितों की तरफ देखा जाए, दूसरी पॉइंट की तरफ देखते हैं तो दलितों की तरफ देखते हैं तो दलितों में छुआछूत, जातिवाद, शोषण। देखिए दोस्तों, ए, मैंने बताया कि सुधार आंदोलन है, सुधार आंदोलन में छुआछूत, जातिवाद, शोषण, छुआछूत देखिए इसमें धीरे धीरे जब परिवर्तन होता है समाज में, धीरे धीरे बेहतर बनाया जाता है उसको। देखिए छुआछूत हमारे संविधान में आर्टिकल 17 के थ्रू छुआछूत को एबॉलिश किया गया है, लेकिन देखिए छुआछूत आज भी कहीं ना कहीं हमारे समाज में विद्यमान है। हालांकि समाज समाज सुधार आंदोलन के अंतर्गत धीरे धीरे छुआछूत में कमी आई है। जातिवाद, जातिवाद लेते हैं तो जातिवाद पहले ज़्यादा था, वो भी कम हुआ है, उसमें भी जातिवाद में धीरे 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 परिवर्तन आ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं जातिवाद अब भी विद्यमान है। लोगों का शोषण अब भी हो रहा है, लेकिन पहले की अपेक्षा लोगों का शोषण कम हुआ है। स्त्रियों में देखते हैं तो सती प्रथा, सती प्रथा हालांकि पूरी तरह से समाप्त हो गई है। विधवा समस्या, विधवा समस्या आज भी है, उस पर कानून भी बना हुआ है, लेकिन आज भी विधवा समस्या कहीं ना कहीं पर है, लेकिन पहले से अपेक्षाकृत बहुत ही कम हुई है।
आगे आते हैं बाल विवाह। बाल विवाह पे भी बहुत सारे कानून बने हुए हैं, बहुत जो है फिर भी बाल विवाह भी कहीं ना कहीं राजस्थान, हरियाणा जैसे राज्यों में आज भी बाल विवाह बड़े स्तर पे किया जाता है। अशिक्षा अशिक्षा हमारे देश में बहुत ही ज़्यादा थी पहले देखिए, लेकिन धीरे धीरे समाज सुधार आंदोलन, मैंने कहा सुधार आंदोलन है, धीरे धीरे परिवर्तन होता है, इसलिए अशिक्षा में धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा है, धीरे धीरे लोग शिक्षित हो रहे हैं, लेकिन शिक्षा, लेकिन अभी भी लोग शिक्षित हो रहे हैं। देखिए परिवर्तन हो रहा है, शिक्षा का स्तर बढ़ रहा है, लेकिन धीमे धीमे बढ़ रहा है सुधार आंदोलन के अंतर्गत। अब हम जान जाते हैं कि जानना चाहते हैं कि आखिर समाज सुधार आंदोलन के कारण क्या होते हैं। इसके लिए हम अपनी सेकेंड स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। समाज सुधार आंदोलन के कारण। समाज सुधार आंदोलन के कारण पर देखा जाए तो समाज सुधार आंदोलन के सबसे पहले कारण है, सबसे बड़ा बड़ा कारण है प्राच्यवादी विचारधारा। प्राच्यवादी विचारधारा क्या होती है? प्राच्यवादी विचारधारा क्या होती है? प्राच्यवादी क्या होते हैं ये भी जानना जरूरी हो जाता है। तो प्राच्यवादी वो होते हैं जो एशिया की भाषा और संस्कृति का गहन अध्ययन रखते हैं या ज्ञान रखते हैं, जो एशिया की भाषा और संस्कृति का, उसको बोलते हैं प्राच्यवादी। ऐसी विचारधारा को रखने वाले लोग होते हैं प्राच्यवादी, प्राच्यवादी विचारधारा। तो जो हमारे भारतीय इतिहास के प्राच्यवादी थे, जो उन्होंने प्राचीन वेदों का, वेदांगों का, उपनिषदों का अध्ययन किया और फिर हमें उनको लगा कि जो हमारा वैदिक समाज था वो बहुत ही अच्छा समाज था। अगर उन्होंने उन्हें लगा कि अगर समाज में कुछ श्रेष्ठ है तो हमारे वैदिक समाज में है। इस बात से उनका क्या हुआ, आत्मविश्वास भी बढ़ा। आत्मविश्वास बढ़ा तो उन्हें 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 लगने लगा कि हमें भी अपने अतीत को जानने की इच्छा हुई, उन्हें भी अपने अतीत को जानने की इच्छा हुई। ऐसे में भारतीयों ने प्राचीन भारतीय समाज का अध्ययन करना शुरू किया, प्रा प्राचीन साहित्य का अध्ययन शुरू करना करना शुरू किया, वेदों वेदांगों का अध्ययन करना शुरू किया। फिर आगे उन्होंने जब वेदों का अध्ययन किया तो उन्हें क्या पता चला कि वैदिक काल में सती प्रथा, वैदिक काल में बाल विवाह, विधवा समस्या थी ही नहीं। वैदिक काल में लड़कियों को भी शिक्षा का अधिकार प्राप्त था। जैसा कि आप लोग जानते हैं प्राचीन काल में लड़कियों को भी शिक्षा का अधिकार प्राप्त था। मात्र सत्तात्मक सम जो है हमारा जो है समाज था। लेकिन जब वो दूसरी तरफ जो है अपने समाज की ओर देखते हैं, प्रेजेंट टाइम में देखते हैं, तो उनको लगता है कि हमारे समाज में तो सती प्रथा, बाल विवाह, शिक्षा जैसी तमाम कुप्रथाएँ हमारे समाज में विद्यमान हैं। तो इन सब परिस्थितियों से लड़ने के लिए, परिस्थितियों से उन्होंने लड़ने के लिए भारतीय बुद्धिजीवियों ने समाज सुधार की ओर कदम बढ़ाया। अगला पॉइंट है अंग्रेज़ों का भारतीय संस्कृति पर हमला। अच्छा, उन्नीसवीं शताब्दी के आसपास अंग्रेज़ों ने हमारे हमारे देश का सांस्कृतिक शोषण किया। उन्होंने संस्कृति को हमारी ख़राब बताया, बोला कि जो एशियाई संस्कृति है, भारतीय संस्कृति है, वेदा वेदांगों को बुराई की उनकी। उन्होंने विशेषकर फोकस उनका जो था वो दलित जातियों पर था, धर्मांतरण कराना चाहते थे उनका। तो बुद्धिजीवियों को लगा कि ये जो अंग्रेज़ हैं, ये जो पाश्चात्य सभ्यता के लोग हैं, ये हमारी पहचान मिटाने का कहीं ना कहीं षड्यंत्र रच रहे हैं। लेकिन भारतीय बुद्धिजीवी यह भी देख रहे थे कि अगर धर्म और संस्कृति पर हमारे आक्रमण कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं समस्या हमारे समाज में ही है। अगर हमारे समाज में समस्या ही ना हो तो वो हम पर आक्रमण नहीं कर पाएँगे। इसलिए उन्होंने उत्तर देने का सिर्फ एक ही तरीका निकाला और उन्हें लगा कि हमें अपने समाज को सुधार की ओर ले जाया जाए। तीसरे पॉइंट की तरफ आते हैं, आधुनिक शिक्षा का विकास। आधुनिक शिक्षा के विकास के अंतर्गत जब हमारे देश में आधुनिक शिक्षा का विकास हो रहा था तो आधुनिक शिक्षा का जब विकास होता है तो लोगों में तार्किकता भी बढ़ती जाती है। तार्किकता बढ़ने का मतलब ये है कि अगर कोई प्रश्न अगर कोई करे तो उसका क्यों में आंसर ज़रूर मिलना चाहिए, आखिर क्यों ऐसा हुआ, तो उसको कहते हैं कि तार्किकता। अगर मान लीजिए आपको रास्ते में जा रहे हैं और अगर आपके सामने बिल्ली रास्ता काट जाए तो आपको उसका आंसर जो मिले वो क्यों में मिले, आखिर बिल्ली रास्ता काट गई तो क्यों काटी, अगर उसका उसको काटने से हमारे ऊपर कोई प्रभाव प्रभाव पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, तो धीरे धीरे तार्किकता कहीं ना कहीं बढ़ जाती है। अगर कोई चीज़ हुई तो क्यों हुई, तो इसको बोलते हैं तार्किकता। तो आधुनिक शिक्षा का विकास हो रहा था, लोगों में तार्किकता बढ़ रही थी, शिक्षित वर्ग में तार्किकता बढ़ रही थी। तो और यही समाज, यही जो सामाजिक वर्ग था, नियम कानून पर प्रश्न उठाने लगा, जो अंग्रेज़ लोग कानून बनाते थे उन पर प्रश्न उठाने लगा और यही लोग आगे चल के बंगाल में प्रमुख समाज सुधारकों के रूप में सामने आए। आगे पॉइंट की तरफ आते हैं, पत्रकारिता का विकास। भारत में शिक्षा का विकास भी हो रहा था, धीरे धीरे पत्रकारिता का भी विकास होने लगा, लोगों में लिखने की भी जागृति हुई, पढ़े लिखे लोग जो थे भारतीय समाचार पत्रों का प्रकाशन करने लगे। समाचार पत्रों में ये अपने तार्किकता को बढ़ावा देते थे, जैसा मैंने बताया कि तार्किकता बढ़ती जा रही थी, शिक्षा के साथ साथ तार्किकता बढ़ती है, तो समाचार पत्रों का प्रकाशन करने लगे, तार्किकता को बढ़ावा देते थे, सामाजिक कृतियों की उसमें आलोचना करते, समाचार पत्रों में सामाजिक कृतियों की आलोचना करते थे। कुल मिलाकर देखा जाए तो समाज समाज सुधार के लिए समाचार पत्र एक जनमत का निर्माण करते थे, मतलब लोगों को जागरूक करने का कार्य करते थे। आगे आगे एक और पॉइंट आता है, ईसाई मिशनरी द्वारा भारतीय समाज की कमियों को निशाना बनाना। ईसाई जो समाज था हमारा, ईसाई मिशनरी थी, यहाँ पे धर्म जो हमारे क्या कहते हैं दलित जातियाँ थीं, इनको धर्मांतरण की ओर इन्होंने बढ़ावा दिया, इन्होंने इन्होंने इनको ज़बरदस्ती इनका धर्मांतरण करने का प्रयास किया। तो अब जो भारतीय बुद्धिजीवी थे इनको लगा कि सामाजिक और धार्मिक पहचान की सुरक्षा के लिए हमारी ये खतरा है, तो इन्होंने समाज सुधार को बढ़ावा दिया। अब आगे हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। समाज सुधार में कुछ गवर्नर जनरल का योगदान। समाज सुधार में कुछ गवर्नर जनरल का योगदान। देखिए, समाज सुधार में बहुत सारे ऐसे गवर्नर जनरल हुए हैं जिनका बहुत ही हमारे समाज समाज सुधार में भी बहुत ही योगदान है। जैसे Lord William Bentinck. Lord William Bentinck ने सती प्रथा का अंत किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ, सती प्रथा का अंत किसने किया? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया अट्ठारह सौ उनतीस में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों बनता है यहाँ से, सती प्रथा का अंत किसने किया? Lord William Bentinck. दोस्तों आप ये जो है, जो हमारा ये टॉपिक देख रहे हैं दोस्तों, मैं विश्वास दिलाता हूँ कि अगर ये टॉपिक देख लेंगे तो इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा।
आगे देखते हैं, कन्या शिशु वध पर प्रतिबंध। कन्या शिशु वध पर प्रतिबंध लगाया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। नर बलि देने की प्रथा का अंत जो किया था ये भी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने ही किया था। आगे आते हैं लॉर्ड एलनबरो। लॉर्ड एलनबरो का जो शासनकाल होता है अठारह सौ बयालीस अठारह सौ चौवालीस तक होता है, 1842 टू 1844। इन्होंने दास प्रथा का अंत किया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, दास प्रथा का अंत किसने किया था? तो लॉर्ड एलनबरो ने किया था। एक नंबर में क्वेश्चन आएगा तो आपको यही लिखना होगा, दास प्रथा का अंत किसने किया? तो लॉर्ड एलनबरो ने किया। अगर क्वेश्चन एक आता है सती प्रथा का अंत किसने किया? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया। नर बलि देने की प्रथा का अंत किसने किया? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया। एक एक नंबर के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं दोस्तों। अब आगे आते हैं Lord Dalhousie. Lord Dalhousie Lord Dalhousie ने हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को बनाया था। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को बनाने में लॉर्ड डलहौजी का बहुत ही बड़ा योगदान था। तो ये भी बहुत क्वेश्चन आ जाता है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में आया था, किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में आया था, तो आप बताएँगे लॉर्ड डलहौजी। अब अपने अगली स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। समाज सुधारक। दोस्तों ये जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि जो समाज सुधारक थे उनकी विचारधाराएँ कैसी थी, कैसी विचारधारा वो रखते थे, कैसी उनकी सोच थी। ये जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बिना आप ये नहीं सोच पाएंगे, नहीं पता लगा पाएंगे, आपकी मेंटेलिटी नहीं बनेगी कि कौन सा समाज सुधारक की कैसी सोच थी। उसी हिसाब से आप क्वेश्चन को करने में सॉल्व रहे, जो है सफल रहेंगे। आगे आते हैं कि समाज सुधारक जो थे उनमें विचारधारा कैसी कैसी थी। जैसे ईस्ट विचारधारा थी, मैंने तीन पार्टों में इनको तीन पार्ट्स में इनको जो है मैंने डिवाइड किया है, ईस्ट, ईस्ट प्लस वेस्ट और वेस्ट। ईस्ट मतलब पूर्वी विचारधारा, जो पूर्वी विचारधारा के लोग थे। ईस्ट प्लस वेस्ट को मतलब जो पूर्वी और पश्चिमी विचारधारा का मिक्सचर थे, और वेस्ट में जो सिर्फ पश्चिमी विचारधारा के थे। समाज सुधारकों को हम तीन भागों में बांटते हैं, east, east plus west and west. समाज सुधारकों को तीन भागों में बांटते हैं, फिर से बता दे रहा हूँ, east, east plus west and west. पहले भाग में सुधारक आते थे जो स्वीकारते थे कि भारतीय समाज में समस्या है, लेकिन हमें समस्या को सुधारने के लिए, समाज को सुधारने के लिए हमें पश्चिम की ओर देखने की जरूरत नहीं है, हमें अपने ही वेद वेदांगों में जो कुरीतियाँ हैं उसको दूर कर लें, बस हमारा समाज अच्छा हो जाएगा। दूसरे में आते हैं ईस्ट प्लस वेस्ट विचारधारा। दूसरे भाग में ऐसे समाज सुधारक आते हैं जो समाज को सुधारने के लिए पूरब और पश्चिम दोनों से प्रेरणा ले रहे थे। मतलब पूरब में भी जो उनको अच्छी बातें लगी वो उन्होंने भी ग्रहण किया, पश्चिम में जो अच्छी बातें ग्रहण लगी अच्छी लगी उनको भी ग्रहण किया और दोनों को अपने में समाहित किया। तीसरे तीसरे भाग में ऐसे सुधारक आते हैं जो भारत को सुधारने के लिए पश्चिमी सुधार पर बल रहे थे, दे रहे थे। इसमें आते हैं यंग बंगाल आंदोलन। वेस्ट में आते हैं यंग बंगाल आंदोलन, जो पश्चिमी सुधारक थे, पश्चिमी सुधार की तरफ बल दे रहे थे। यंग बंगाल आंदोलन के बारे में बताना देना चाहता हूँ। यंग बंगाल आंदोलन हमारे जो है देश में ज़्यादा सफल नहीं रहा था, क्योंकि इसके जो इसकी विचारधारा जो थी बिल्कुल मूल परिवर्तनवादी थी।
यंग बंगाल आंदोलन की शुरुआत जो है हेनरी विलियम डेरोजियो ने की थी। क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से, यंग बंगाल आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो हेनियल हेनरी विलियम डेरोजियो ने की थी। ईस्ट प्लस वेस्ट विचारधारा में आते हैं तो ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन, रहनुमाई मजदाइशन, ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन, रहनुमाई मजदाइशन, ये सब ईस्ट प्लस वेस्ट विचारधारा को रखने वाले लोग थे। और ईस्ट विचारधारा में आर्य समाज, देवबंद, थियोसोफिकल सोसाइटी, ये सब ईस्ट विचारधारा के लोग थे। हम अपनी अगली स्लाइड की तरफ मूव करते हैं, जिसमें अब राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय, अब हम समाज सुधारक की ओर बढ़ते रहा। समाज सुधारक में राजा राम मोहन राय का बहुत ही योगदान है समाज सुधार के रूप में। सबसे पहले एक क्वेश्चन यहाँ से यही बन जाता है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर सेकंड ने दी थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनना है, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर सेकंड ने दी थी। और इनको राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारतीय समाज का जन्मदाता भी बोलते हैं। दोस्तों, इनका जन्म 22 मई सत्रह सौ बहत्तर में हुआ था। हुगली जिला पश्चिम बंगाल में ब्राह्मण परिवार में ये इनका जन्म हुआ था। इनकी माता का नाम था ताणी देवी। शाक्त संप्रदाय से ताल्लुक रखती थी। शाक्त संप्रदाय वो होता है जिसमें देवी माता की पूजा की जाती है, देवी माता को सब कुछ माना जाता है। पिता जो थे इनके रामकांत राय थे, रामकांत राय थे। ये वैष्णव संप्रदाय को मानने आए थे, विष्णु भगवान की पूजा करते थे। विष्णु भगवान को मानने वाले वैष्णव संप्रदाय के लोग कहलाते हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि पंद्रह वर्ष तक आयु के आयु में ही इन्होंने बंगाली, अरबी, संस्कृत, फारसी का इनको ज्ञान हो गया था। 1803 से 1814 तक इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी में नौकरी भी की थी। बाद में इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की नौकरी छोड़ दी थी। ये दोस्तों एकेश्वरवादी थे, कर्मकांड विरोधी थे, मूर्ति पूजा के भी विरोधी थे। मैंने बताया कि राजा राम मोहन राय जो है क्या कहते हैं आधुनिक भारतीय समाज के जन्मदाता भी थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से ये। 1800 अगली स्लाइड की तरफ हम लोग मूव करते हैं कि 1814 में भारतीय समाज सभा की स्थापना की इन्होंने। 1814 में आत्मीय सभा की स्थापना की। 1814 में आत्मीय सभा की स्थापना की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की? 1814 में राजा राम मोहन राय ने की। एकेश्वरवाद के समर्थन में इन्होंने आर्टिकल भी लिखा था, गिफ्ट टू मोनोथिस्ट, एकेश्वरवादियों को उपहार। इन्होंने अठारह सत्तावन में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की भी स्थापना की थी। अठारह सत्तावन, अठारह सौ सत्रह में इन्होंने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। हिंदू कॉलेज की स्थापना इन्होंने बंगाल में शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से की थी। क्वेश्चन यहाँ से बहुत ही बनता है, अच्छा हिंदू कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने की थी। प्रीसेप्ट, प्रीसेप्ट ऑफ जीसस जो 1820 में, इसमें इन्होंने न्यू टेस्टामेंट के नैतिक और दार्शनिक संदेश को चमत्कारी कहानियों से अलग करने की भी कोशिश की। देखिए दोस्तों, इन्होंने अलग, अलग करने की कोशिश की, जो चमत्कारी कहानियाँ थी उसमें से और जो उसमें से दार्शनिक विचार थे उनको अलग करने की कोशिश की। देखिए आगे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ अपने मूव करते हैं।
1825 में वेदांग कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। इन्होंने 1825 में वेदांग कॉलेज की स्थापना की। सामाजिक बुराइयों से लड़ने के लिए 1828 में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की, जो आगे चलकर ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनना है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? राजा राम मोहन राय ने की थी। इसी संस्था के प्रयासों से अट्ठारह में सती प्रथा पर कानून पारित किया गया। सती प्रथा पर कानून पारित करने में सबसे बड़ा योगदान अगर देखा जाए किस भारतीय का था तो राजा राम मोहन राय का था। सती प्रथा पर कानून जो पारित किया था गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक थे, पहले ही बता चुका हूँ। आगे आते हैं, ब्रह्म समाज को रविन्द्रनाथ ठाकुर के पिता देवेंद्रनाथ ठाकुर ने पुनर्जीवित किया। अठारह में जब इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हो गई राजा राम मोहन राय की, तो इसके बाद बहुत ही अकेले जो है ब्रह्म समाज में, ब्रह्म समाज को बीच में जो है आगे बहुत ही खाली समय बचा, तो उसको आगे जो उसको पुनर्जीवित करने का जो काम किया रविन्द्रनाथ ठाकुर के पिता देवेंद्रनाथ ठाकुर ने किया। आगे चलकर केशव चंद्र सेन भी इसमें जुड़ जाते हैं। केशव चंद्र सेन का जो दृष्टिकोण था वो मूल परिवर्तनवादी था। केशव चंद्र सेन का जो दृष्टिकोण था वो मूल परिवर्तनवादी था, रेडिकल विचारधारा के थे, मूल परिवर्तनवादी थे। तो आगे अपनी स्लाइड की तरफ मूव करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। आगे चलकर जब हिंदू धर्म ये चाहते थे कि ब्रह्म समाज को हिंदू धर्म से दूर ले जाया जाए, ये चाहते थे कि ब्रह्म समाज जो है इसको हिंदू धर्म से दूर ले जाए, इसी पर इनके देवेंद्रनाथ ठाकुर से मतभेद हो गए और यहाँ से फर्स्ट स्प्लिट होता है, फर्स्ट विभाजन होता है, विभाजन होता है आदि ब्रह्म समाज और भारतीय ब्रह्म समाज। आदि ब्रह्म समाज की जो जो हेड थे वो हुए केशव चंद्र सेन जी और भारतीय ब्रह्म समाज के जो हेड हुए देवेंद्र नाथ ठाकुर हुए। ये बहुत ही यहाँ से क्वेश्चन मतलब भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे, तो ये भी आ सकता है देवेंद्र नाथ ठाकुर। और आदि ब्रह्म समाज के कौन थे? केशव चंद्र सेन थे। आगे चलकर होता क्या है कि नौ नौ जो है केशव चंद्र सेन जो होते हैं ये अपनी बेटी का शाद, बेटी की शादी बिहार के राजकुमार के साथ कर देते हैं, जो कि नाबालिग होती है, बेटी भी नाबालिग होती है और राजकुमार जो होता है वो भी नाबालिग होता है। सोचिए जो व्यक्ति मूल परिवर्तनवादी विचारधारा का हो, जिसका दृष्टिकोण मूल परिवर्तनवादी हो, वो जो है कैसे अपनी बेटी, नाबालिग बेटी की शादी धार्मिक कंडक्ट वैदिक रीति रिवाज के साथ कर सकता है। तो इसी पर इनके अनुयायियों में जो है क्या कहते हैं विभाजन हो गया, अनुयायियों अनुयायियों में फूट पड़ गई। तो इसमें भी दो विभाजन हो जाते हैं, नव ब्रह्म समाज और साधारण ब्रह्म समाज। नव ब्रह्म समाज की स्थापना इसके जो हेड होते हैं हो जाते हैं वो हो जाते हैं केशव चंद्र सेन, इनको जो मानने वाले होते हैं, और साधारण ब्रह्म समाज में जो इनके अनुयायी होते हैं साधारण ब्रह्म समाज को मानने वाले होते हैं। दोस्तों एक और इसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है यहाँ से, संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार और बंगदूत। संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार और बंगदूत ये किसके समाचार पत्र थे? तो राजा राम मोहन राय के थे। संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार और बंगदूत ये किसके जो है समाचार पत्र थे? तो राजा राम मोहन राय के थे। अब दोस्तों हम जो है अब हम देखते हैं कि हम यहाँ से कौन-कौन से क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहे हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे एग्ज़ाम पॉइंट व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखते हैं तो यहाँ से एक क्वेश्चन यहाँ से ये बन जाता है कि अगर पूछा जाए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है कि सती प्रथा का अंत किसने किया था। क्वेश्चन ये है कि सती प्रथा का अंत किसने किया था, तो सती प्रथा का अंत लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया था। दूसरा क्वेश्चन की तरफ देखते हैं अपने कि दास प्रथा का अंत किसने किया था, तो दास प्रथा का अंत लॉर्ड एलनबरो ने किया था। अगला अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी, तो आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो अकबर सेकंड ने दी थी। अगला क्वेश्चन, हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनना है। देखिए दोस्तों, वेदांत कॉलेज की स्थापना किसने की थी? 1825 में राजा राम मोहन राय ने की थी। ब्रह्म समाज की स्थापना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने की थी। कब हुई थी? 1828 में हुई थी। सती प्रथा पर कानून किसके प्रयासों से पारित हुआ? किसके प्रयासों से पारित हुआ? तो आप यहाँ पे राजा राम मोहन राय लगाएंगे। सती प्रथा पर कानून किसके प्रयासों से पारित हुआ? तो राजा राम मोहन राय के प्रयासों से पारित हुआ। एक क्वेश्चन यहाँ से और बन सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि संवाद कौमुदी समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया? तो राजा राम मोहन राय ने किया। मिरातुल अखबार का अखबार का प्रकाशन किसने किया? तो राजा राम मोहन राय ने किया। बंगदूत का प्रकाशन किसने किया? राजा राम मोहन राय ने किया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। आगे का जो और बचा हुआ टॉपिक है वो हम अपने अगली वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों आप लोगों को वीडियो सही लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, जिससे लोगों ज़्यादा लोगों को ये वीडियो पहुंच जाए और लोगों का फ़ायदा हो सके। दोस्तों अगर आपको समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, अगर समझ में नहीं आया हो तो डिसलाइक करें, और डिसलाइक क्यों किया है ये ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। अगली की स्लाइड हम जल्दी ही लेकर हाजिर होंगे आपके सामने। Thank you, all the best.